हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल वाले बैल आइकन को दबाना ना भूलें जिससे की हमारी नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पाथ तो देखो मैंने जो कल आपको पढ़ाया था हमारा सुरू होगा चेप्टर सर्फेस सर्फेस एरिया एंड वोल्यूम हिंदी में बोलते हैंसे प्रश्टीय चेतरफल बाष्टिय चेतरफल क्यक्व, क्योबविड कैसा होता है देखो यह एक ReqTング Leopard बनानाया से लेक्टेंगल माने आयद फिर एक और ऐसे काट बना देंगे Rectangle और इसको यूँ मिला देंगे मिलाने पर ये एक बोक्स दिखेगा यो एक कमरा जैसा दिखे रूम जैसा तो ही आपका लेंध होता है यहांबु अब इसका जो ये परेंट मिफ आपेंदヤजे की दो, ओंगन्या-न ब्रैक्टेश की तरह मिने में को मळकशन्यान, बोलते हैं तो एरिया बेस हो जाएगा आपका लेंट इंटू ब्रेथ और इसका जो पेरिमिटर होगा परिमाप वो जाएगा दो ब्रेकिट लेंद प्लस ब्रेथ अच्छा जो की वोड होता है इसे हिंदी में गनाब बोलते हैं अब इसके कुछ-कुछ फर्मूले याद करना हैं जैसे वोल्यूम इसके वोल्यूम अने आयतन आयतन क्या होता है आयतन होता है कि कोई वस्तू जैसे कोई सोलिड है ये बोक्स एक सोलिड है इसके अंदर कोई चीज कितना समा सकता है इसके अंदर कोई पानी मिट्टी तेल कितना समा सकता है उसके समाने को बोलते है वोल् तो वोल्यूम जो होता है उसको निकालने का फर्मूला होता है आपर क्योंकि यह क्योंकि आपका प्रिज्म है तो प्रिज्म है तो प्रिज्म में क्या होता है कि जैसा बेस होता है वैसा ही उसका टोप होता है तो जो बेस का अगर एरिया है अगर हमारे बेस का एरिया वह बेस नेपंपर को घेल्म कर दो आपका निल्जाता तो वोल्यूम का फ्रमूल वना अधार का चेथपल गुना लेंद्याने आप लेंध लियुम का काम नहीं लेकिन सबी लिखता उल्एे लोल्ज का काम नै लेकिन इसको हम कर सर्फेस एरिया को लेटरल सर्फेस एरिया भी कह देते हैं तो लेटरल सर्फेस एरिया के जोगे एक और नाम होता है एरिया ओफ फोर वोल यानि चार दिवारों का चेटपल तो हिंदी में हुआ चार दिवारों का चेटपल या वकक परश्ची चेटपल या पार्स का परिमाब और गुण ना में उचाई तो अधार का परिमाब मैंने यहां पर बताया था दो प्रेकिट लेंदिफ प्लस ब्राइथ और इंटू में आइड तो यह आपका बन जाता है एरिया ओब फोर बोल का जो का वूला है वह ये हुआ टू ब्रेकिट लयाध चाहर दिजा करना पड़े आधा है में टोटल सर्पेस एरिया होता है इसका वो इसे 2 प्रेकिट एलबी प्लस बी एच प्लस लेज यानि दो ब्रेकिट लंबाई गुना में चोड़ाई फिर चोड़ाई गुना में उचाई और फिर लंबाई गुना में उचाई अब यहां पर डबल भी लगाना होता है वो इसलिए क्योंकि अगर मैं इसको फैलाऊंगा न तो फैलाने पर मुझे दिखने लेंगी ऐसे छे फैस दिखेंगी चार दिवार दिखेंगी और एक फरस और चथ दिखेगा तो पूरी तरे से अगर हम इसे खोलेंगे न तो खोलने पर आपको जैसे एरिया ओ बेस है यह लेंध इंटू ब्रेथ वाना तो ऐसी टॉप होगा लेंध इंटू लिए ऐसी यह वाला इस दिवार केरें निकालेंगे न तो ब्रेथ इंटू हैड्ट और इधर वाली जो कों ब्राम निकालेंगे पर लेंगे न तो यह लिग Anda उड़ा तो यह पी दो बार आ गया इसे लिए डूब लेंगे अब एक और रह गया सामने वाला सामने वाला ओग किनारे वाले और दो सामने वाले एक सामने वाल एक पिच्छरी दिवार आई उसको भूलेंगे Length इंटु हाईट यह और आपका क्या किबोइड ऐसी यह को हिंदी में गन भोलते हैं। सभी भूजाएं जो होती है वह बराबर साइज की होती हैं इसकी जो लेंथ है ब्रेथ है, हाइट है, वो सारी की सारी समान साइज की होती है तो इसकी जो लेंथ है, ब्रेथ है, हाइट है, सारी ने समान होती है तो यहाँ पर आपका लेंथ हो जाएगा, वो भी सेम, ब्रेथ भी सेम, और हाइट भी तीलों सेम हो गया, इसलिए यह भी है, यह भी है, यह भी है, तो height भी है, breath भी है, और length भी ए, इसका ना, नीचे वाला जो base अगर देखें, तो इसका जो नीचे वाला base होता है, वो एक होता है square, square इसलिए होता है, क्योंकि इसकी जो, सारी set बराबर है, सारी set बराबर है, सारे angle 90 है, तो यह नीचे वाला square हो गया, तो इसके area बेस हो जाएगा, आपका a का square, और इसका perimeter जाएगा, 4 into side, ठीक है, एक square का area होता है, a square, यहनी side का square, और उसका जो perimeter होता है, वो होता है, 4 into side, तो यहनी इस cube का, जो base होता है, वो एक square होता है, यहनी वर्ग होता है, और उसके अधार का छेतरफल होता है, a square, और उसके अधार का perimeter परिमाप होता है, वो होता है, 4 गुना बुजा, अब हमें इसम करना है volume का formula तो एक cube का volume क्या होता है surface area क्या होता है या total और एक होता है lateral surface area और एक होता है area OF 4 wall इसा पब कर एक ही meaning है और एक होता है total surface area तो ये वस यह तीन फर्मुले है इस तीन फर्मुले को याद करने में बच्चे महिन fills निकाल देते हैं तो आप देखरों किछ निकालोगी तो इसका वोल्यूम का पर आप्टा मुला होता है एरिया वबेृट इन्टू में धाय। ज्यानि अधार का। ओक्तों पड़ते हैं ऑब ओगर सुनो तो इसका वुल्य मारी लोता है और बेस इंटीर कर्णी यह सब जो होता है प्लास्टिक बोक्स एक ना प्लास्टिक का बोक्स है 1.5 मिटर लॉंग उसकी जो लंबाई है ना 1.5 मिटर है फिर आगे लिकाएं 1.25 मिंटर वाइड 1.25 मिटर चोड़ा है और 65 सेंटी मिटर डीप और उसकी घहराई है 65 सेंटी मिटर अब तो पहले दो मिटर में और तीसरा वाला क्या है सेंटिमीटर में तो क्या करोगे सेंटिमीटर को मेटर मदलोगे तो उसको सो से डिवाइड कर देना क्योंकि एक मेटर में सो सेंटिमीटर होते हैं तो जह हम सेंटिमीटर से मेटर पर जाते हैं यह चोटी राशी से बड़ी राशी पर तो डिवाइड देते हैं तो इसको सो से दोगे तो 0.65 मीटर आजाएगा बोलता है कि एक प्लास्टिक का बक्सा है जो इतने मीटर लंबा चोड़ा उचा है इसके बनाया गया है इट इस ओपन एड़ टोप यह उपर से खुला हुआ है इगनोर दा थिकने सो प्लास्टिक सीट आपको प्लास्टिक की सीट की मोटाई को नगड़े मानना है उसको ना के बराबर मानते हुए आपको कहता है डिट्रमाइन कर दो बस आपको पहला निकालना एरिया ओप सीट रिक्वाइर फोर्दा बोक्स आपको ऐसा बक्सा बनाने में जितना सीट लगता है उसका एरिया निकालना है और बक्सा कैसा बनाना है खुला बनाना है तो इसमें एरिया ओफ फोर वोल लगा देंगे चार दिवारों का चेथपल और एक फरस का चेथपल लगा देंगे तो इस फर्मुले से हो जाएगा दूसरा कहता है कोस्ट ओव सीट आपना सीट की लागत बताओ इस सीट मेजरिंग वन मिटर स्कूर कोस्ट 20 रुपे जो सीट बनेगी वह 20 रुपे 20 रुपे पर मिटर स्कूर की लागत से मिलेगा तो उसके कितने खरीदने की लागत आएगी वह भी निकाल ला है तो मैं करके बताओ थोड़ा सा अपना ऐसे बोक्स बना लिया मालो बोक्स बनाया यह उपर से खुला बोल लखा है त इसको बनाना है तो इसका एरिया कितना लएगा तो इसका एरिया हो जाएगा एरिया ओफ सीट यानि सीट का एरिया हो जाएगा एरिया ओफ फोर वोल क्योंकि ऊपर से तो चलो खुला बनाना है लेकिन यहां चार दिवारों से गत्ता लगाना पड़ेगा यह सीट लगाना पढ़ेगा तो आपको area of forward निकालना होगा ích ऑफ प्लस एरिया of floor या और फरसस्ट का area को base भी कहते हैं तो आपको चार दीवारों के चेत्पल को fuss के चेत्पल से जोड़ना होगा यै और धार के चेत्पल के आट कम के परसन में आपको लेंथ मीली गया था 1.5 मिटर ब्रेथ आपको मिली गया था 1.25 मिटर और हाइट भी आपको मिल गया था 65 सेंटिमेटर तो इसको मिटर मनाने के लिए सोच से डिवाइड करके 0.65 ले लेना अब यहां पुट कर देना आपका अंसर आएगा फिर आपको कोश्ट निकालना है जो भी अंसर आएगा उसे 20 रुपे से मंटिप्लाई कर देना आपका अंसर रुपे में आ जाएगा ठीक है दूसरा कोस्टन देख लेते हैं दूसरा कोस सफेदी सफेदी कराने की लागत गयाद करो दा वोल ऑप दा रूम एंड़ सीलिंग एड़ रेट ओफ सेवन पंट फिप्टी रुपेज पर मिटर स्क्यार बोलता है इसके दिवारों और चट पे सफेदी कराने के लिए क्या करोगे तो वही चार दिवारों का चेट पल तो चार दिवारों के लिए यही सुत्र ले लेना और चट के लिए भी यही सुत्र लेना तो यही सुत्र लेकर दूसरा भी हो जाएगा अब दूसरा कहता है कोस्ट भी निकालो तो फर्मूला सेम यही लेना है इससे आपको चार दिवारों का चेट पल मिल जाएगा सफेद रुपे दे रखा है तो जो भी एरिया आएगा साड़े साथ रुपे से मैंटिप्लाइब कर देना हो जाएगा ठीक है को से नमबर थर्ड कि दफ लोर ओफ ए रेक्टेंगुलर होल एक ऐसे आयताकार कमरा होता है पूरा होल एक रेक्टेंगुलर होल है कि इसका पेरिमिटर इसका पेरिमिटर आपको दे रखा है दो सो पचास मिटर पर चार दिवारों पर जो हमने सपेढी कराई सिर्फ चार दिवारों पर सब्सकराइब 15,000 खरचा आया है और रेड्ट था 10 रूपे पर dizzy तो आपको यहां से मिल गया की आपको total खरचा 15,000 आया है रेड्टत दस रूपे से तो फट्रा-जार रूपे खरचा दस रूपे की रेड्ट से कैसे आया होगा तो हमने ना पंदरा सो फंदरााजार को जब सेट लगे तो आपको एरिया ओफोर गोल निकल जाएगा क्यों निकलेगा एरिया ओफोर गोल वो डिखो काटने अपर 1500 मिटर आएगा देखो पंदरा सो जो मीटर है हमने इतने ही दिवारों पे सफेदी करवाई होगी तो एक मीटर का दाम क्या लिखा था दस रुपे तो पंदरा सो मेटर स्क्यार पे हमने सफेदी कराई होगी दस रुपे के साफ से तभी न दस रुपे गुना करके पंदरा जार रुपे का बिलाया है तो पंदरा जार को उल्टा आप दस से बाग कर दोगे तो पंदरा सो रुपे आ जाएगा बात को समझो मालो मैंना कोई समान खरीब ने गया और मैं डेड़ सो रुपे में दस समान लाया बताओ एक समान कितने का था। मैंना 1500 रुपे लेके गया और 10 समान लाया तो मैंना largestor रफ़पे कितने का था और 15 रुपे ठीजए तो ढिवाइट देने पर हम ने सपेधी चार दिवारों पर करा ही 1500 तो चार दिवारों के सपेदी के चितपल आगया यानि आपका एरिया वह आगया 1500 अब इसके बाद हमें बहुत आ रहिख देपर लेख के चार दिवारों के criticizing अगया तो बोलता है हइठ बताओ इसका फर्मूला होता है perimeter of base into height इसका फर्मूला क्या होता है perimeter of base into height या आपका 15 स्वाया perimeter देखों आपको डे रखा था 100-500 निकालना है अपना ये 500 बटे में चलए गा तो हाइट निकालने के लिए पंदरा सो के बटे में 200 चला जाएगा और यह कट के आ जाएगा छे मिटर तो यह मारा तीन कोश्टन हो गए यह आप अपनों ट्राइब करना हो जाएगा हाँ तो देखो एक अगला कोश्टन है यह ने कन्टेनर कंटेन सोरी सर्टेज कंटेनर किसी निशित बर्तन में вами कुछ पेंट रखा हूए और वो बर्तन पता नहीं कैसा है लेकिन किसी भी बर्तन में एक प्रखा हुआ है तो कहता है कि इस सुफिशियन्ट टो पेंट एन एरिया एक्वल तू 9.375 मिट्र की स्क्वेर बोलता है यह पेंट इतना काफी है कि यह इतने एरिया पे तो पेंट करी सकता है वो पेंट फिर बोलता है कि पता करो हाव मैनी ब्रिक्स ओफ डिमेंशन 22.5 cm 10 cm और 7.5 cm can be painted out of this container अगर हम उस बर्तन में से कुछ पेंट को निकालके इटों पेंट करना कर दें तो बताओ अगर कोई एक इट कि जिसका साइज लेंद ब्रेंथ इतना हो तो कितनी इटों को paint कर सकते हैं तो परतन है कि एक paint है उसे हम 9.375 मिट्र स्क्वेर पेंट कर सकते हैं और उस paint को एक इट पेंट किया गया है इट की लंबाई चोड़ाई चाही दे रखी है तो ऐसे कितनी इटों को paint करेंगे उस paint से ठीक है तो क्या करते हैं कि पहले हम एक इट का टोटल सर्फेस एरिया निकाल लेंगे क्योंकि पूरे इट पेंट करेंगे तो पूरे टोटल सर्फेस एरिया पे करेंगे तो एक इट का टोटल सर्फेस एरिया निकाल लेंगे और जितना भी हमें paint दिया है उसे उस एक इट के टोटल सर्फेस एरिया से भाग कर देंगे अ जो एट को για सकता है, तो देख लेते हैं मैंने ना इत के लिए एक छितर बना लिए आपको एक्जाम में हर जगे छिटर बना पोनाद जुरुत नहीं है आप बिनदे के भी कर सकते हो, छितर जो है 70 meter मेंیا बरतं हो गया 10 centimeter में और हएट हो गया 7.5 centimeter में तो अब है centimeter में और मुझे बोला कि था कि किसी container में किसी actually बरतन में और बरतन पता नहीं किसा दिःभता होगा उस बरतन में महाल लेता हो बरतन ऐसा वह इस बरतन से हम इतने एरिया पर पेंट करता सकते हैं, 9,5,3,7,5 मिटर के और पेंट कर सकते हैं, तो हमें बोलना था कि find करो, कि how many bricks of dimensions, how many bricks can be painted, हम कितने इटो को पेंट कर सकते हैं, हम कितने इटो को पेंट कर सकते हैं यह पता करना था, तो हम पहले क्या करेंगे पहले निकालेंगे टोटल सर्फेस एरिया ऑफ आ ब्रिक ब्रिक माने इट तो हम पहले निकालेंगे एक इट का कुल प्रस्ट्री अचेतरफल ह हुआ तो एक यह को रिख सबकोच क्या है वह कैसा करैंड दिखता है इसलिए ratings अब ले लंगे तरहरा एक चीज और चीजस में त прошजा कर लेंगे यह जो है ना यह इस पीन फ्रीट較 किसमें किसमें तो हम इसकों भी किसमें करेंगे मिटर में इसको मीटर में बदलने के लिए चोगा ले यह चाहरा करना पड़ेगा तो बाइस पाँच जोगेक्छ ले लेंगे 10 के डिवाइड में सो ले लेंगे और 7.5 के वे डिवाइड में सो ले लेंगे ताकि यह क्या बन गए मीटर तो अब मैं इसका टोटल सर्पेस इरे निकाल के दिखाता हूं तो लेंथ इंटू ब्रेथ तो लेंथ मेरा कितना है तो 22.5 अपोन में हंड्रेड मंटिप्लाई 10 अपोन में हंड्रेड प्लस 10 अपोन में हंड्रेड मंटिप्लाई हाइट हाइट है आपका 7.5 डिवाइड में हंड्रेड प्लस 7.5 डिवाइड में 100 मंटिप्लाई लेंथ लेंथ हो जाता है 22.5 बटे में 100 अब देखो इन्हें गुना करेंगे पहले डेसिमल हटाओगे तो नीचे एक 10 और बढ़ जाएगा 0 यहां पे भी आप पॉइंट हटाओगे तो नीचे एक 0 बढ़ जाएगा यहां पे इसको भी आप मंटिप्लाई करोगे रुको यह ना बहुत ज्यादा जीरो बढ़ गए हैं इसको काट के छोटा कर लेते हैं एक जीरो से जीरो काट लिया 225 बटे में चार जीरो फिर ऐसी यह वाला एक जीरो से एक जीरो कर जाएगा तो जाएगा 75 बटे में 4 जीरो यहां पर भी बहुत ज्यादा जीरो है यह आपका 25 कर जाएगा 25 तिया 75 यह जाएगा 25 चोग 100 तो यह तुम्हार हो जाएगा 3 पचे 15 का 5 हासिल गया एक तुन दुन छे और ए यहां पे निए यह वाला एक जाएगा रिख ड़ेंपेगा रोह 20 फिर 10 मीं पर आ जाएगा अब यह पचे से हamm जाए अपछित यह रिख जाये वह जाएगा तो उपर आजाएगा आपका 9,3,7,20 और बटे में ये गुना आजाएगा 4,16 थोड़ा ज़्यादा ही टफ हो गया यहाँ चलो इसको काड़ देते हैं थोड़ा था 25 से इसको 25,9,225,25 से काड़ दो 400 यह भी 25 कर देगा 25 ते 75 अब 25 से काड़ोगे तो यह भी 400 बज अब आपका आजाता है यहाँ पर दो दो यह 9 बटा 400 जाएगा यह जाएगा तीन बटा 400 यह जाएगा 27 बटा 1600 अब इनका लेंगे तो माल लेते हैं कि 1600 आ गया इनका लिसे माल लो 16 आ गया तो चार सो के पड़े में सोलो चार बर आता है चार निम चातिस फिर चार के पड़े में चार बर आता चारतिया बारा और यह 27 रहेगा इसे एड कर लेते चातिस बारा अड़ तालिस अड़ तालिस में सताई जोड़ो यह जाएगा 75 बटे सोला सो अब यह कड़ जाएगा 75 अब 25 से कड़ जागा यह पच्ची चीक डेढ़ सो और उको पच्ची से कटेगा पच्ची चोक सो ठीक है पच्ची चीक डेढ़ सो पच्ची चोक सो अचो सट आ जाएगा तो तीन बटा 32 आ जाएगा यह आ गया मीटर की स्क्वेर रुख जाओ कहीं गलती हो गया लगता है हिसक हो अभी बनाएंगे कल से संवरince को अबना वह जो आन्सर एगा है वह एक इडे के पेंट का अई यह और हमारे पाच इतना wants रखा अ इतने सारा पेंट है और उसे बारी-बारी से एक-एक हो पेंट करोंगे तो एक जिए तो भी करेगा इतना तो बिसे दिवाइड कर दोगे brush subscribe बनाम भी पेंटेड वहले कितने इंतों को पेंट कर सकते हो तो 9.375 को डिवाइड कर दोगे ऐक द करिया पतीय के दिवाइड से दिवाइड करो हैं देखो पांचा को सण मैं पढ़गा हो यहां से सुनने लिगता है एक चुपोडियल भॉक्सें क्योडियल अपके लगोंते हैं घणाकार बक्सा ऐसाएक थौड़ा लंबा सा लिखा है इसकी सैड दस है तो सारी सैड है इसकी दस आ गया फिर बोलता है एंदर की बोडियल बॉक्स इसी के जैसा एक ओर की बोडियल बोक्स है की बोडियल थोड़ा चिप्टा जैसा बनेगा हूँ ऐसे ऐसे बनेगा यह क्यूबिकल था और यह वाला लिखा है यह क्यूबोडिकल है क्यूबोडियल है यह क्यूबोडियल बोक्स है इसकी लेंथ है 12.5 सेंटिमिटर बरहते 10 सेंटिमिटर और इसकी हाईट है 8 सेंटिमिटर तो इसकी साइड है 10 दस दस इसकी लेंथ परहत है साड़े बारा दस और आठ अब बोलता है पहला बताओ इस और इस पहला पोचाए इन दोनों में इसे किसका itel पर दो और सब्सक्राइब करता स्वासर और उसका लेटर ब्रकेट IT लेंट प्लस ब्रेफ और इंट्यू इंटू में फार मेरो सब्सक्राइब कॉझटमीं तो इसका अध्म इंटू सॺम्णी बिद्ध ऑग तो दो मंटिप्लाइ साड़े बाइस इंटू में हाइट इसे मंटिप्लाइ करोगे 45 गुना में आठ यह आपका गुना करके आजाएगा 360 अब बोला था इन दोनों में से किसका ज्यादा है तो लिख देंगे लेटरल सर्फेस एरिया का ज्यादा है इस मोर तो लिख देंगे यह ज्यादा है और कितना ज्यादा है तो 400 में से 360 घटा देंगे तो डिफ्रेंस मिल जाएगा यह जाएगा 40 cm2 more ज्यादा है फिर एक और कोर्षन पूछाता था पार्ट टू में आपसे पूछा था कि इन दोनों बक्से में से किसका लेटरल सर्फेस एरिया ज्यादा है तो इसका लेटरल सर्फेस एरिया होता है तो जब दोनों को निकाला तो यह 400 ज़ादा तो पूछा था बताओ किसका ज्यादा आ रहा है तो अमें पर चला कि इसका ज्यादा आ रहा है 400 यानि आंसर हो जाएगा कि 100 लेटरल सर्फिस एरिया of cubic cubicle box is more और कितना ज्यादा है तो घटाने पर डिफ्रेंस हाजाएगा 40 सेंट में ज्यादा अब एक और कोशन पुछा था विच बोक्स है था स्मोलर टोटल सर्पे सेरिया बता और दोनों में से किसका छोटा है और कितना छोटा है तो अब दोनों को निकालेंगे टोटल सर्पे सेरिया ओफ स्काइर क्यूबिकल बोक्स का टोटल सर्पे सेरिया निकालेंगे तो 6 से स्कैर तो 6 इंटो 10 इंटो 10 यह जागा 600 सेंटे मिटर का स्क्वार एस कियर में आते हैं